Dual nature of radiation and matter. पूरा एनसीईआरटी से सारा का सारा जो जो कुछ है वही यहाँ पे मैंने किया हुआ है। नेचर ऑफ लाइट 1672, काफी पुरानी बात, करीबन 300 साल पुरानी बात। मतलब हमारी साइंस की डेवलपमेंट होनी यही है, 300-400 साल का सारा टाइम मिला है। और इसमें अब इस सदी में जो है, इस सेंचुरी में सबसे ज्यादा डेवलपमेंट साइंस में हुई है। 1672 में न्यूटन ने कर्पस्कुलर थ्योरी ऑफ लाइट दी। और न्यूटन की कर्पस्कुलर थ्योरी क्या बोलती थी? न्यूटन की कर्पस्कुलर थ्योरी ये बोलती थी light consist of small particle known as corpuscle. किसी का साइज छोटा होता है, किसी का बड़ा होता है। तो न्यूटन पार्टिकल थ्योरी का सपोर्टर था भाई, कि लाइट की पार्टिकल नेचर होती है। तो उसने वो क्या बोला? Corpuscular theory. अगर आप डिक्शनरी खोलोगे तो कर्पसल का मतलब होता है स्मॉल पार्टिकल। तो न्यूटन ने यही बोला कि लाइट जो है स्मॉल पार्टिकल की फॉर्म में हम तक आके पहुंचती है। लोगों ने पूछा कि भाई स्मॉल पार्टिकल की फॉर्म में पहुंचती है तो वो न्यूटन की तो बोल तुझे डिस्क याद है जो तूने बनाई थी? आप लोगों को याद होगा न्यूटन ने एक डिस्क बनाई थी, सात कलर थे, सात कलर को तेजी से घुमाया तो उसमें वाइट दिख रहा था वो। तो उसने प्रूव किया था कि इस जो वाइट जो लाइट जो हमें दिखती है वो सात कलर से मिलके बनी हुई है। तो लोगों ने पूछा भाई तो अगर पार्टिकल से मिलके बनी है तो ये भी बता दे कि वो कलर कैसे आया फिर पार्टिकल के पार्टिकल के पास। अब क्योंकि एक्सप्लेन करना आसान नहीं था तो न्यूटन ने बोला भाई ऐसा है कि पार्टिकल कोई छोटा होता है कोई बड़ा होता है, छोटे का अलग वेवलेंथ होती है, बड़े की अलग होती है, इसलिए वो कलर दिखते हैं। क्योंकि एक्सप्लेन तो करना पड़ता है, लोगों को क्वेश्चन आए कि जब आप कोई भी थ्योरी आगे बढ़ाओगे और साथ में नोबेल प्राइज देने की कोशिश करोगे तो लोग तो घसीटेंगे। तो उसने बोला भाई ऐसा है कि अलग अलग पार्टिकल अलग अलग साइज के हैं, अलग अलग साइज के पार्टिकल के अलग अलग वेवलेंथ है, तो इसलिए अलग अलग कलर दिखते हैं। चलो जी बोले बढ़िया हो गया, तो आप ऐसा करो कि वही कर दो, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन ही प्रूव कर दो। तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन न्यूटन ने प्रूव कर दिया था, I is equal to R. फिर बोले अब आ गया लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन प्रूव कर दो भाई साहब। अब न्यूटन अपनी ही थ्योरी से फैसिनेटेड था, वो थी थ्योरी ऑफ ग्रेविटेशन। क्योंकि अपनी थ्योरी से फैसिनेटेड था तो उसने क्या बोला कि ऊपर से सन से जो पार्टिकल आ रहे हैं, कर्पसल आ रहे हैं, उनको हमारी अर्थ या हमारा जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो अट्रैक्ट कर रहा है, वो अट्रैक्शन की वजह से आ रहा है। अर्थ अट्रैक्ट कर रही है और चीजें जो है रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो अट्रैक्ट कर रहा है, तो अट्रैक्शन, कोई ग्लास है वो अट्रैक्ट कर रहा है। तो वो ग्रेविटेशन की अपनी थ्योरी से क्योंकि ज्यादा फैसिनेटेड था तो उसने बोला भाई अट्रैक्शन हो रही है, और अट्रैक्शन जब नाम लिया तो ग्लास के अंदर जब कर्पसल लाएंगे तो अट्रैक्शन की वजह से तो एक्सेलरेशन होगी, तो उनकी स्पीड बढ़ जानी चाहिए।
तो उसने क्या किया, रिफ्रैक्शन में अंदर स्पीड बढ़ा दी, बाहर स्पीड कम, अंदर ज्यादा, बोले अट्रैक्शन हो रही है बस, जो मीडियम है वो अट्रैक्ट करता है, तो अंदर जाके स्पीड बढ़ गई, स्पीड बढ़ गई, लेकिन प्रैक्टिकली तो उल्टा निकल रहा था, अंदर स्पीड कम होती है बाहर ज्यादा। यहीं स्टॉप हो गया था न्यूटन अपनी इस थ्योरी के साथ, यहीं स्टॉप होना पड़ा क्योंकि लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन एक्सप्लेन नहीं कर पाया। पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट का सपोर्टर था। Light consist of very thin particle known as corpuscles, corpuscles, P U C L E S. These corpuscles on emission from the source of light travel in straight line with high velocity. When these particles enter eyes, they produce image of the object or sensation of vision. Corpuscles of different color have different sizes. ऐसी जैसी थ्योरी थी। अब 1670 में सही भी था, ज़्यादा इक्विपमेंट हमारे पास नहीं होते थे, ज़्यादा कुछ नॉलेज नहीं थी बोलने के लिए, पर वो टाइम ऐसा भी था कि भाई न्यूटन ने जो बोल दिया वो फुल एंड फाइनल है, उसको फिर कोई अगर अपोज करने की कोशिश करे तो रगड़ा गया, मतलब समझो। तो अपोज करना है तो बहुत सॉलिड ग्राउंड पे अपोज करना पड़ेगा। आपको याद होगा न्यूटन ने स्पीड ऑफ साउंड के लिए भी फॉर्मूला दिया था, है ना, और वो था क्या था, P upon rho, V equal to P upon rho, जबकि एक्चुअल फॉर्मूला था क्या
Gamma P by rho.
है बेटा,
Sir gamma लग लग रहा था ला, शुरू में।
गामा लगना था। किसकी करेक्शन थी वो, लैप किसकी
लैप्लस।
है ना बेटा। तो इसलिए हुआ, अब उसको भी तीस चालीस साल का टाइम लग गया था क्योंकि न्यूटन का अपोज करना आसान नहीं था। बस छोटी सी बात थी, न्यूटन ने एज्यूम किया आइसोथर्मल प्रोसेस, और लैप्लेस ने बाद में क्या बोला, भाई आइसोथर्मल हो नहीं सकता, जब साउंड चलती है तो इतनी जल्दी जल्दी सब कुछ होता है, कंप्रेशन रेरिफैक्शन, आसपास वाले मीडियम को टाइम ही नहीं मिलता कि एक्सचेंज कर सके हीट। अरे मैं अभी बात अगर कर रहा हूँ तो मेरी फ्रीक्वेंसी कम से कम हंड्रेड हर्ट्ज होगी, कम से कम, तुम सुन रहे हो, ट्वेंटी हर्ट्ज से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक होती है ऑडिबल साउंड की फ्रीक्वेंसी। तो अगर मैं 500 हर्ट्ज पे बात कर रहा हूँ तो एक सेकंड में 500 ऑसिलेशन हो रही है ऐसे ऐसे, 500 कंप्रेशन रेरिफैक्शन। अब एक सेकंड में 500 कंप्रेशन रेरिफैक्शन होगा तो सराउंडिंग कैसे हीट एक्सचेंज कर लेगी उसके साथ। न्यूटन उस टाइम गलत था, लैप्लेस ने करेक्शन दी तो सही आया, लेकिन लोगों ने जब न्यूटन ने फॉर्मूला दे दिया तो लोगों ने बोला नहीं नहीं न्यूटन गलत नहीं बोलता, बोले साउंड है गलती में, इसको चलना नहीं आ रहा। बात सही थी, वो ऐसे लोग थे जो बहुत कुछ डिस्कवर कर चुके थे और उनको गलत प्रूव करना मतलब ये था कि काफ़ी जिगरा चाहिए। एक्सपेरिमेंट करने का सबके घर में साधन होते थे, लैब दो चार थी और उनकी अप्रोच जिस जिसके पास है वही प्रूव कर पाएगा, गप्पे मारना मुश्किल था।
दूसरी थ्योरी आ गई हाइजेंस Wave theory 1678 में, आठ साल के बाद, और उसके बारे में आपको बताया जा चुका हाइजन Wave theory के बारे में, वेव फ्रंट के बारे में। लेकिन हाइजन की गलती क्या हो गई थी, उसने लॉन्गिट्यूडनल वेव मोशन मान ली थी कि जो लाइट है वो लॉन्गिट्यूडनल वेव है। तो उसको क्वेश्चन लोगों ने क्या किया, भाई लॉन्गिट्यूडनल वेव है तो सन से यहाँ अर्थ तक कैसे पहुँची, बीच में तो वैक्यूम है। तो उसने भी उलझुल बातें करनी शुरू कर दी थी, बोले नहीं नहीं वैक्यूम वैक्यूम कुछ नहीं है, बीच में मीडियम होता है। उस मीडियम का नाम भी रख दिया था, उस मीडियम का नाम रख दिया था ईथर। लेकिन बाद में जब मैक्सवेल ने प्रूव किया कि नहीं भाई ये जो है ये ट्रांसवर्स वेव मोशन है, ये नहीं लाइट जो है वो लॉन्गिट्यूडनल वेव मोशन नहीं होती, तो अच्छी बात ये थी कि हाइजन ने वो एक्सेप्ट भी किया और उसी के साथ आगे बढ़ा। Law of reflection, law of reflection, interference वगैरह कई कुछ प्रूव कर पाया अपनी थ्योरी के साथ। चलो आगे, चलो बेटा आगे। तीसरा आ गया फिर Maxwell's Electromagnetic Wave theory, वो भी आप कर चुके हो। मैक्सवेल ने क्या बोला कि लाइट जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड भी होती है, मैग्नेटिक फील्ड भी होती है। इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर और magnetic field vector they oscillate perpendicular to the propagation of light. ये अगर इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर है ना बेटा, तो ये आ गया मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर, देखो इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। और डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन क्या की है, डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन। दूसरी आ गई हाइजन Wave theory 1678 में बनाया ना, और तीसरी आ गई मैक्सवेल्स थ्योरी। हाँ चला मैं तो यही जो बैठे बैठ के सुनते रहा करें, फिर वो हेडफोन में लगा के मन की अंत आत्मा की बात होती है।
क्या हम आगे चलें जी?
एक मिनट सर,
हाँ जी,
एक minute sir, excuse me sir.
हाँ जी बेटा। बेटा मेरी पानी की बोतल होगी ऊपर ना, वो भिजवाना है ठीक है।
Sir जो हाइगन्स Wave theory थी उसकी क्या लिमिटेशन थी और रेक्टिफाई कैसे किया उसको?
किसकी लिमिटेशन बेटा?
Huygens wave theory sir.
हाइजन बेटा वेव, वेव जब ऑप्टिक्स शुरू ही हुई थी तब मैंने उसके बारे में डिटेल में आपको बताया था। तो हाइजन ने ये मान लिया था कि वो लॉन्गिट्यूडनल वेव मोशन है। अब लॉन्गिट्यूडनल वेव मोशन है तो उसमें दिक्कतें कई आई कि लॉन्गिट्यूडनल वेव मोशन वैक्यूम में ट्रेवल नहीं कर सकती। तो लोगों का कहना ये था कि भाई वैक्यूम है, सन और अर्थ के बीच में बड़े वाले ब-, खूब सारा स्पेस है, इसमें वैक्यूम है, तो तेरी लॉन्गिट्यूडनल वेव कैसे ट्रेवल कर रही है वैक्यूम में? तो फिर हाइजन ने कुछ मतलब रीजन ऐसे कुछ दिए कि भाई नहीं नहीं वो आ, अलग है, बोले ये अलग टाइप की लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है हमारे वाली, ये ट्रेवल कर जाती है। और कैसे ट्रेवल करती है? बोले ऐसे इस वजह से करती है क्योंकि मीडियम है, बोले वैक्यूम नाम की कोई चीज़ नहीं है, क्योंकि उस टाइम जाना मुश्किल था, कोई सेटेलाइट हमारे पास नहीं थे, ऑब्जर्व करना मुश्किल था वैक्यूम है भी कि नहीं। तो अगला मुकर गया है ही नहीं, कहता वैक्यूम नहीं है, मीडियम होता है, उसका नाम ईथर होता है। पर मीडियम अगर हो तो मीडियम के पास मास होना चाहिए, बिना इनर्शिया के कोई वेव प्रोपगेट नहीं करती है। इनर्शिया होगा तो उसी मीडियम में वेव प्रोपगेट करेगी, लॉन्गिट्यूडनल वेव भी। तो भाई लोगों ने बोला भाई इसका तो मास होना चाहिए, और मास होगा तो फिर तो प्रेशर बढ़ जाएगा अर्थ के ऊपर। भाई ये ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये सारी गैसेस का प्रेशर है हमारा जो 1.01 इंटू टेन पावर फाइव न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो कह भाई अगर इन्फिनिटी तक ऐसा होगा, एक्सटेंड करेगा, फिर तो प्रेशर ज़्यादा होना चाहिए था, और इतना ज़्यादा होता कि सहन करना शायद मुश्किल होता, उतना तो है ही नहीं है। तो तेरा फिर वो प्रेशर कहाँ गया? बोले नहीं वो मासलेस होता है, वो खास खास मीडियम है, उसके बाद मास नहीं होता है, वो मासलेस होता है। मतलब वो काउंटर करता गया अपने तरीके से, लेकिन बाद में मैक्सवेल की इसी थ्योरी की वजह से वापस लेना पड़ा हाइजन को सब कुछ, और इसने प्रूव किया कि लाइट जो है वो क्या ट्रांसवर्स वेव नेचर होती है। और क्या प्रूव किया था मैक्सवेल ने बेटा? C one by mu naught epsilon naught के बराबर होता है। और क्या प्रूव किया था? सी ई अपॉन बी के बराबर होता है या E naught upon B naught के बराबर होता है। E naught amplitude of electric field in electromagnetic wave, V naught है amplitude of magnetic field in electromagnetic wave. Light consists of electric field and magnetic field which oscillate with time. The oscillation perpendicular to the direction of propagation of wave. They oscillate, na? They are also perpendicular to each other. Electric field और मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के भी परपेंडिकुलर होते हैं और डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन के भी परपेंडिकुलर ऑसिलेट करते हैं।
1873, 1670 के बाद सीधा 200 साल का फर्क पड़ गया। 200 साल के बाद Maxwell's Electromagnetic Theory, मतलब हाइजन Wave theory को फिर मॉडिफाई करने वाला कोई और रहा होगा कि नहीं भी चलो ये क्यों इसको अगर मॉडिफाई कर दें, क्योंकि हाइजन Wave theory के ऊपर बेस्ड चीजों को, आजा बेटा, हाइजन Wave theory के ऊपर बेस्ड लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन भी प्रूव किया, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन भी प्रूव किया, इंटरफेरेंस भी प्रूव की, मतलब उसी को बेस पे अगर सारी चीजें की गई तो फिर किसी और ने की होंगी अब इस बार दो साल बाद, दो साल के बाद। ये क्या शो किया यार यहाँ पे, ये ये दो मेटल की प्लेट है बेटा, और इनको क्या दिया गया खूब सारा चार्ज, पॉजिटिव और ये नेगेटिव, पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में क्या स्पार्क इंड्यूस हुआ, इतना ज्यादा वोल्टेज दी गई कि यहाँ स्पार्क इंड्यूस हुआ, और स्पार्क से क्या चली आगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड भी थी और मैग्नेटिक फील्ड भी थी। ये एक्सपेरिमेंट ऐसे तो हर्ट्ज का था, किसका, हर्ट्ज का एक्सपेरिमेंट था। उसने यहाँ स्पार्क इंड्यूस किया, बीच में दिखता थोड़ा ये, ये जो लाल और नीले शो किया दिखते थोड़ा कि हाँ लाल नीले हो गया आगे जा रही जी वेव। ये इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड है, इनविजिबल है, लेकिन आगे रखा उसने क्या, ऐसे ही आगे एक और रखा, जैसे है ना बेटा, वैसे ही दो पॉइंट आगे और रखे काफी दूर, और देखता क्या है, जैसे यहाँ स्पार्क इंड्यूस हुआ ना, उसी टाइम यहाँ स्पार्क इंड्यूस हुआ बेटा। अब यहाँ तो कोई बैटरी भी नहीं थी यार, यहाँ कोई बैटरी थोड़ा है, यहाँ तो चलो हमने बैटरी से कनेक्ट किया होता कि जी हाँ ये पॉजिटिव है नेगेटिव है, यहाँ कोई बैटरी नहीं थी। उसके बावजूद जब यहाँ स्पार्क इंड्यूस हुआ, थोड़ी देर बाद यहाँ भी स्पार्क इंड्यूस हुआ, मतलब वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो आ रही थी उसने ऊपर वाले को पॉजिटिव नीचे वाले को नेगेटिव कर दिया, पॉजिटिव नेगेटिव में यहाँ भी स्पार्क इंड्यूस हुआ। कोई बैटरी कनेक्टेड नहीं थी, बस जो वेव वहां से यहाँ तक पहुंची इनविजिबल, उसने स्पार्क इंड्यूस किया। पहली बार ऐसा पता चला था कुछ ट्रेवल किया बॉस, तो हर्ट्ज ने बोला कि हाँ भाई ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ये ट्रेवल कर रही है, दिखती नहीं है लेकिन ट्रेवल कर रही है। <clears throat> Max Plank's quantum theory 1900, और मैक्स प्लैंक क्या बोल दिया, light travel in the form of small packets of energy known as quanta, each packet is energy HF. Quanta बोला उसने। फ्रीक्वेंसी बोल रहा है तो वेव नेचर तो मान ही रहा है, लेकिन वेव नेचर में भी कहता है वो कॉन्टिन्यूटी नहीं है। वेव नेचर वाले कॉन्टिन्यूस मानते हैं चीजों को। मैक्स प्लैंक ने क्या किया, कहता है कॉन्टिन्यूस नहीं है भाई इस दुनिया में कुछ नहीं। आप पानी को देखते हो तो पानी में हाथ चलाते हो तो ऐसा लगता है सब कुछ कॉन्टिन्यूस है, नहीं है कॉन्टिन्यूस, क्योंकि एक पानी का मॉलिक्यूल देखोगे तो एच टू ओ दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन से मिलकर बना, उसको सेपरेट किया जा सकता है।
तो हमारी दुनिया में कहता है कहीं भी कुछ भी कॉन्टिन्यूस नहीं है, लाइट भी कॉन्टिन्यूस नहीं है कि लाइट तुम्हें दिखेगी कॉन्टिन्यूस दिख रही है। It comes in small packets of energy, और एक पैकेट को एक क्वांटा बोला गया। एक क्वांटा के पास कितनी एनर्जी होगी? एच एफ। और ये बोला गया कि ten raise power minus eight second के बाद एक क्वांटा निकालता है कोई भी source. Ten raise power minus eight second मतलब ब्लिंक ऑफ आई के लिए भी एक सेकंड लगता है। इसका भी one by ten raise power eight, इतने टाइम में एक क्वांटा निकलता है। हमारी आंखें ऑब्जर्व नहीं कर पाती इतने छोटे टाइम इंटरवल को, इसलिए हमें सब कुछ कॉन्टिन्यूस दिखता है लगातार जैसे आ रहा हो। ये मैक्स प्लैंक की थ्योरी थी और सभी लाइट के बारे में कमेंट कर रहे हैं बेटा। न्यूटन ने भी Corpuscular Theory उसी लाइट के लिए दी, हाइजन ने भी उसी के लिए दी। उसके बाद अगर मैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Wave theory थी वो भी लाइट के बारे में थी, और ये भी। चार चार लोग अलग अलग चीजें बोल रहे हैं, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना। कभी हम बोलते हैं कि हाँ क्वांटा है, कभी हम बोलते हैं कि हाँ वेव पैकेट है, और कभी इंटेंसिटी की बात करते हैं, कभी एम्पलीट्यूड की बात करते हैं। फाइनली कंबाइन कर लेंगे सबको। डी ब्रोगली ने यही तो किया, डी ब्रोगली ने भाई यही किया। बात नहीं बात नहीं। ये कॉइल है बस, है ये कॉइल है, और कॉइल में ऑसिलेटिंग करंट पास किया हमने, और ऑसिलेटिंग करंट का मतलब है ऑसिलेटिंग चार्ज। यहाँ तारों में भी तो यही है, बस फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, और फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज का मतलब है एक सेकंड में 50 ऑसिलेशन कंप्लीट करना। तुम्हारी इमेजिनेशन से बियॉन्ड बात है। एक सेकंड इतना सा टाइम है बस, और इतने टाइम में एक इलेक्ट्रॉन अपने 50 साइकिल कंप्लीट कर लेता है ऐसे ऐसे ऑसिलेशन ऑसिलेशन के। तो इलेक्ट्रॉन अपनी जगह खड़े होकर बस ऑसिलेट कर रहा है। कोई चार्ज जब एक्सेलरेट करे तो, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट करेगा। ये तारे जितने भी हैं जिनमें से एसी फ्लो करता है तुम्हारे घरों में, सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट कर रही होती हैं, क्योंकि यहाँ इलेक्ट्रॉन है ऑसिलेट कर रहे हैं, और ऑसिलेशन में क्या होता है? एक्सेलरेशन। सेंटर पे वेलोसिटी ज्यादा, एक्सट्रीम पे जाके वेलोसिटी जीरो, फिर सेंटर पे ज्यादा, फिर एक्सट्रीम पे जीरो। अरे एक्सेलरेशन तो है, एक्सेलरेटिंग चार्ज तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस करेगा ना। तो आपके घरों में जितने भी एसी डिवाइसेस हैं, जितने भी तारे हैं, सब के सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के सोर्स हैं। हमारे यहाँ जितने भी चीज़ें हैं जिसमें एसी है, इलेक्ट्रॉन जहाँ जहाँ ऑसिलेट कर रहे हैं वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस कर रहे हैं।
अब हम ये हम अपने लिए चीज़ें अपने बेनिफिट के लिए कर रहे हैं, अपने नुकसान के लिए कर रहे हैं, कोई पता नहीं, क्योंकि एज सच इमीडिएट नुकसान तो कोई नहीं हो रहा है। हम लोग कई सालों से इन चीज़ों का यूज़ कर रहे हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता क्या होने वाला है, या हमारे दिमाग के फंक्शन पे कोई फ़र्क पड़ने वाला है, होगा तो सही कुछ, क्योंकि बाहर की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव अगर अंदर की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेशन के साथ कन्फ्लिक्ट पैदा करेगी तो कुछ तो होगा, क्योंकि हमारे पास भी सोर्स है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट करने का। हम भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही जनरेट करते हैं, हम भी चार्जेस को ऑसिलेट करवाना जानते हैं ना बेटा, है? तो हम भी भाई क्या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को जनरेट करना जानते हैं। वो वाला पुराना ले आया भाई तू, क्या रेट है आज? लगाओ अटेंडेंस अपने अपनी। तो यहाँ भी चार्ज क्या कर रहा है बेटा, ऑसिलेट कर रहा है बस। वो भाई यहाँ देखो, वो लंपू, ये देखो, ये चार्ज ऑसिलेट किया जा रहा है बस, और चार्ज इलेक्ट्रॉन जब ऑसिलेट करेगा तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस करेगा। बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, चार्ज को ऑसिलेट करवाइए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पैदा हो जाएगी। इलेक्ट्रिक फील्ड शो कर रही है, मैग्नेटिक फील्ड भी साथ में है। इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों तो आगे ट्रेवल करती है दोनों, लेकिन दोनों एक दूसरे के राइट एंगल पे होती हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड अगर दोनों जनरेट करनी है चारों तरफ इस तरीके से। डी ब्रोगली आ गया और डी ब्रोगली ने सब कुछ कंबाइन करने का काम कर दिया। बोले भाई ड्यूअल नेचर होती है, इसमें दोनों का मजा है, पार्टिकल का मजा भी है और वेव का मजा भी। इसमें दोनों का मजा है, पार्टिकल और वेव दोनों का। बात नहीं करनी है, तुम गुण गुण लगा के रखी हुई तब से हुई है, सुनिए, तू तो है ही है।
Dual nature hypothesis de Broglie का 1924, 1600 से देखो 300 साल के बाद, 300 साल लगे लोगों को समझने में क्या यार ये ये भी सही बोल रहा है, वो भी सही बोल रहा है। 300 साल तक लोग आपस में लड़ते रहे, नहीं नहीं बोले पार्टिकल थ्योरी होती, पार्टिकल थ्योरी सही है, कोई बोले Wave theory सही है, लाइट की वेव नेचर होती है। लेकिन 300 साल के बाद किसी को समझ में आया कि यार ये तो दोनों ही ठीक बोल रहे हैं, बस इनको समझ में नहीं आ रहा भी ये बोल क्या रहे हैं। तो आइंस्टाइन का फॉर्मूला ले उठाया डी ब्रॉगली ने, क्या E is equal to MC square, particle का था ये तो, मास का फॉर्मूला था। और भाई प्लैंक का फॉर्मूला उठाया, जो क्वांटम वाला बोलता था खुद को, उसका भी उठाया। एफ फ्रीक्वेंसी मतलब वेव की बात कर रहा था। E is equal to H F S C upon lambda, दोनों को कंबाइन कर दिया, बोले ये भी तो एनर्जी है और ये भी एनर्जी है, दोनों को कंबाइन करता है तो क्या है M C square is equal to H C upon lambda, right. M C आ गया एच अपॉन लैम्डा, पर एम सी तो बेटा मोमेंटम हो गया ना, तो lambda is equal to H upon M C है, lambda is equal to H upon P के बराबर आ गया। बोलो भाई दुनिया में, हमारी दुनिया में कोई भी अगर पार्टिकल है जिसके पास मोमेंटम है उसके पास लैम्डा जरूर होगा। तो लैम्डा आ गया एच अपॉन पी के बराबर, पी आ गया एम इंटू सी है एम इंटू we के बराबर। सपोज तुम जा रहे हो, तुम्हारा मास है फिफ्टी के जी, तुम्हारी वेलोसिटी है टू मीटर पर सेकेंड, तो लैम्डा इक्वल टू क्या भाई एच अपॉन पी। तुम्हारा मास फिफ्टी के जी, velocity two metre per second, H की value six point six into ten power minus thirty four divide by hundred, lambda कितना आ गया six point six into ten raise power minus thirty six metre. कोई ऐसा सेंसिटिव डिवाइस हमारे पास नहीं है जो इतनी छोटी वेवलेंथ को मेजर कर सके। मतलब तुम जब चलते हो, पचास किलो का इंसान जब चलता है उसके साथ भी वेवलेंथ एसोसिएटेड होती है, लेकिन इतनी स्मॉल होती है कि उसके बारे में बात करना बेकार है। इसलिए हम नहीं बोलते कि बंदा कोई जा रहा है, बोले देखो वेव जा रहा है, हम इंसान की ही बात करते हैं। कोई पत्थर मार दिया किसी की तरफ तो पत्थर मार दिया ऐसे बोलते हैं, बोले वेव मार दिया, ऐसा नहीं बोलते, क्योंकि पत्थर भी अगर तुमने किसी तरफ या गोली मार दी किसी को, अब गोली वाले केस में मास क्या हो गया, कुछ ग्राम का आ गया, स्पीड तो लेकिन काफी ज्यादा है, मान लो 900 मीटर पर सेकंड की स्पीड है, अरे तब भी मोमेंटम कहाँ ज्यादा है, तो वो भी तो मोमेंटम काफी कम है, इतनी ही वेवलेंथ आएगी उसकी भी। बुलेट जब आपने फायर कर दी और वो जल्द चलेगी, अप्रोक्सीमेटली इतनी वेवलेंथ बुलेट की आएगी, कहाँ ऑब्जर्वेबल है वो, ऑब्जर्व करना मुश्किल है, बहुत छोटी वेवलेंथ है, ठीक। तो इसलिए हमें जो दिखता है हम एक्चुअली उसी पे विश्वास कर रहे होते हैं, हमें जो दिखता है हम उसी पे विश्वास कर रहे होते हैं जी। क्या इसका नाम ढूंढने में मदद कर रहा है? नहीं कर ले मदद, उसको तो आती नहीं, अंग्रेजी भी नहीं आती बेचारे को, उसको तो अंग्रेजी भी नहीं आती।
आ, आगे देख, उसको देर ढूँढने है तो पढ़ आराम से। ये लैम्डा हमारी दुनिया के पार्टिकल की हकीकत है। हर पार्टिकल जो चल रहा है उसके अप्रोक्सीमेट इतनी वेवलेंथ है, और इसके बारे में बात करना बेकार होगा, उसको वेव बोलना बेकार होगा, इसलिए पार्टिकल नेचर ही मान के चलते हैं। लेकिन हम जानते हैं कि जैसे जैसे मास कम होता जाएगा, पार्टिकल कैरेक्टर डाउन आता जाएगा, वैसे वैसे वेव नेचर बढ़ती चली जाएगी। और इलेक्ट्रॉन के साथ ऐसा ही हुआ। इलेक्ट्रॉन का मास था 9.1 point one into ten minus thirty one K G. हाँ, पार्टिकल तो था ही था वो, लेकिन हमें एक शानदार एक्सपेरिमेंट मिल गया जिसमें हम ये प्रूव कर पाए कि भाई इलेक्ट्रॉन पार्टिकल नेचर भी शो करता है और इलेक्ट्रॉन के पास अच्छी खासी वेवलेंथ भी होती है ऑंगस्ट्रॉन्ग में, जिसको कि हमारा आसानी से मेजर भी किया जा सकता है। हमारे पास इनडायरेक्ट एक्सपेरिमेंट है जिसकी हेल्प से हम इलेक्ट्रॉन की वेवलेंथ भी मेजर कर सकते हैं। तो ड्यूअल नेचर अगर थ्योरी दे दी तो उसकी सपोर्ट में तो लोगों ने आएगा, कोई कोई एविडेंस देगा तभी तो बात बनेगी, या तो एविडेंस खुद देने पड़ने थे डी ब्रॉगली को, लेकिन उसकी सपोर्ट में जर्मर और डेविसन नाम के दो साइंटिस्ट थे, उन लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया और ये प्रूव किया कि हाँ भाई इलेक्ट्रॉन जो है वो पार्टिकल नेचर भी शो करता है और साथ में अच्छी खासी वेवलेंथ भी उसके पास होती है। और फिर एक और एक्सपेरिमेंट आया जो था एनिलेशन प्रोसेस। एक इलेक्ट्रॉन एक पॉजिट्रॉन, इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन जब आपस में टकराते हैं दोनों का मास सेम, पर चार्ज एंटी, एक के पास प्लस सी चार्ज, इसके पास माइनस सी चार्ज, तो उसके बाद दोनों खत्म। अरे इलेक्ट्रॉन का मास है भाई 9.1 point one into ten minus thirty one K G, positron के ऊपर भी इतना ही मास है, तो प्रोटॉन नहीं बोल रहा हूँ, पॉजिट्रॉन बोल रहा हूँ, एंटी पार्टिकल ऑफ इलेक्ट्रॉन, दोनों का मास सेम, लेकिन टकराते हैं तो मास खत्म, गामा रे बनती है, मास नजर ही नहीं आता। और ये बहुत तगड़ा एविडेंस था कि मास एनर्जी में कन्वर्ट किया जा सकता है। इससे उल्टा एक्सपेरिमेंट भी हुआ, पेयर प्रोडक्शन बोलते हैं उसको। इससे उल्टा जो रिएक्शन है वो भी हुआ एक्सपेरिमेंट ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंटेशन, और वो था गामा रे चलते चलते अचानक डिसोसिएट होगी, एक प्रोटॉन बना एक इलेक्ट्रॉन बना। मतलब मतलब वेव से मास प्रोड्यूस किया जा सकता है। ये बहुत शानदार एक्सपेरिमेंट था। एक था पेयर प्रोडक्शन, और पेयर प्रोडक्शन में क्या हुआ, गामा रे अचानक चलते चलते डिसोसिएट हुई, एक इलेक्ट्रॉन बना और एक प्रोटॉन बना, सॉरी पॉजिट्रॉन बना, ठीक है, इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन, इसके पास भी मास था और इसके पास भी मास था, मतलब एनर्जी से मास पैदा किया जा सकता है, एनर्जी मास में कन्वर्ट की जा सकती है, ये एक्सपेरिमेंट ये बोल गया। और दूसरा था एनिलेशन रिएक्शन।
और वो उल्टा रिएक्शन था, बोलो मतलब एनिलेशन रिएक्शन, एक इलेक्ट्रॉन और एक पॉजिट्रॉन आपस में टकरा जाए तो बनती है गामा रे। मतलब मास खत्म हो जाए तो एनर्जी तैयार हो जाती है, एनर्जी खत्म हो जाए तो मास पैदा हो जाता है। छोटे स्केल पे तो हो गया, बड़े स्केल, जो छोटे स्केल पे होगा बड़े पे भी होगा किस दिन। आने वाले टाइम में आप जैसे मास को एनर्जी में कन्वर्ट किया जा सकेगा और एनर्जी को दोबारा से मास में कन्वर्ट किया जा सकेगा। मतलब तुम्हें भी जैसे सिग्नल ऑप्टिकल फाइबर से भेजे जाते हैं या फैक्स भेजा जाता है, वैसे इंसान भी फैक्स कर दिया जाएगा। मशीन में रखा और यहाँ से फैक्स कर दिया, जहाँ भेजना था वहाँ पे रिप्रोड्यूस कर दिया। लेकिन वो टाइम कब आएगा कोई पता नहीं, बहुत मुश्किल प्रोसेस है, क्योंकि हर इंसान हर इंसान इन्हीं 115-20 एलिमेंट से मिला के बना है, ये आप जानते हो। जितने एलिमेंट पीरियोडिक टेबल में 119-20 एलिमेंट उन्हीं से मिलके बना है, उसके बाहर कुछ भी नहीं है। लेकिन फिर भी सबकी शक्लें अलग हैं, सबकी नेचर अलग है, सबका काम करने का सोचने का तरीका अलग है, क्योंकि हर एटम, एटम तो है, किसी के पास कॉपर ज़्यादा है, किसी के पास सिल्वर ज़्यादा है, किसी के पास कोई कोई, कोई कैल्शियम ज़्यादा है, तो नंबर ऑफ एटम का डिफरेंस है। फिर एटम के बाहर जो इलेक्ट्रॉन उनकी एनर्जी का डिफरेंस है। कैल्शियम या सपोज तीन इंसानों में एक में बाहर जो इलेक्ट्रॉन उसकी एनर्जी कुछ और है, दूसरे के एनर्जी कुछ और है। ये बहुत मुश्किल है, मतलब इनफाइनाइट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सबकी एनर्जी को मैच करना, ताकि वैसे इंसान दोबारा बना सके। नहीं तो एक इंसान घुसाया था वो और कुछ ही बना के निकाल दिया और उसके एनर्जी में डिफरेंस डाल दिया, तो कोई और ही निकाल दिया आगे से, वैसे तो नहीं अफोर्ड कर सकते हम लोग। पर ऐसा जरूर है नॉन लिविंग चीज़ों को जरूर रिप्रोड्यूस जल्दी किया जा सकेगा, थोड़ा बहुत उसका बदल भी गया तो कोई बात नहीं। तो ऐसी कोई मशीन जिस दिन हमारे पास आ जाएगी कि जो कि एटम्स की एनर्जी और एटम के बाहर के इलेक्ट्रॉन की एनर्जी को आइडेंटिफाई कर सके, किसकी कितनी एनर्जी है, कहाँ कितनी पोजीशन पे कौन बैठा है, एग्जैक्टली वहीं पे उसको रीअरेंज दोबारा से करना, ऐसा कुछ हो जाएगा तो फिर ये भी पॉसिबल होगा कि मास को एनर्जी में कन्वर्ट कर सके। आगे चलो, जे जे थॉमसन 1856 में पैदा हुआ इंग्लैंड में, 1940 में जाता रहा, कैम्ब्रिज में काम किया। एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में काफी कुछ इसने किया, तो थोड़ी देर में एक्सपेरिमेंट आएगा हमारे पास। जे जे थॉमसन ने क्या किया, एटम को डिस्कवर करने के मामले में काफी आगे बढ़ा।
एटम के मामले में आगे बढ़ना काफी मुश्किल था क्योंकि बहुत छोटा है। Ten raise power minus ten metre के स्केल पे आपको काम करना पड़ेगा, तब आप एटम के अंदर देख पाओगे। यह आसान काम बिल्कुल नहीं था भाई, बड़ा मुश्किल काम था, लेकिन लोगों ने किया भी। और पिछले कई सालों से नोबेल प्राइज एटम के अंदर से निकला है, कभी न्यूक्लियस के अंदर से, कभी एटम के अंदर से। बहुत काम इस फील्ड में हुआ आहिस्ता आहिस्ता। और सारा काम अगर आप देखोगे पुरानी डिस्कवरीज नाइनटीन नहीं इससे पुरानी सेंचुरी की, सारा काम फिजिसिस्ट ने किया, केमिस्ट ने। ऐसा नहीं कि केमिस्ट की, लेकिन एटम के बारे में अगर बात करें तो एक डाल्टन था, डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी तुमने पढ़ी होगी। डाल्टन ने एटम नाम रखा था। एक का मतलब होता है नॉट, टॉम का मतलब होता है बेस वर्ड है डिविजिबल। तो एटम नाम इसलिए रखा गया था, ये फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता, सबसे छोटी एंटिटी यही है एटॉम, जिसको फर्दर सब डिवाइड ना किया जा सके, कि ये एटम से छोटा कुछ नहीं, इसके अंदर कुछ नहीं मिलने वाला। वो अगला सबके रास्ते ब्लॉक करके बैठ गया था कि भाई इसके आगे नहीं कुछ नहीं होता। लेकिन लोगों ने हिम्मत नहीं छोड़ी, लगे रहे। और एटम के अंदर तो छोड़ो, न्यूक्लियस के अंदर से भी बहुत सारे सब एटॉमिक पार्टिकल निकले, है ना। तो देखें भाई इसने आगे क्या क्या किया। Thomson experiment to find E by M, ये किया। Thomson experiment to find E by M, electron to electron के चार्ज टू मास की रेशियो फाइंड आउट की, और चार्ज टू रेशियो के मास में रेशियो फाइंड आउट करने के बाद फिर फाइनल इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रॉन का चार्ज भी फाइंड आउट किया। कैसे? ये हमारे पास एक ट्यूब है जी, वैक्यूम ट्यूब, देख पा रहे हो जी, ये हमारे पास एक ट्यूब है जी। ये वैक्यूम है इसके अंदर जी। ये तो देखा चिंपू करवाएं तो जरूर नहीं होता आपस में गप्पे मारने। ये आ गया नेगेटिव इलेक्ट्रोड और ये आ गया पॉजिटिव। एक डिस्क से कनेक्टेड है, इसमें छोटा सा होल है यहाँ पे। इलेक्ट्रिक फील्ड से यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलना शुरू हुए, Field emission बोलते हैं इसको। बहुत स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड हमने अप्लाई की, कैथोड से इलेक्ट्रॉन निकलने शुरू हुए, इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करने के बाद Field emission इसको कहा जाता है। इलेक्ट्रॉन निकलने के कई प्रोसेस हैं। Photoelactric emission जिसमें लाइट आती है मेटल सरफेस के ऊपर फॉल करती है और इलेक्ट्रॉन निकलने लगते हैं। Field emission ये हो गई, बहुत स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड आप अप्लाई करते हो, कैथोड से इलेक्ट्रॉन निकलने लगते हैं। Thermionic emission, कैथोड को हीट किया जाता है, इतना हीट के उसके एटम के बाहर के इलेक्ट्रॉन फ्री होके बाहर निकलने लगते हैं, वो Thermionic emission उसको कहा जाता है।
तो उन्हीं में से इलेक्ट्रॉन इजेक्शन का एक प्रोसेस है। क्या जी? Field emission. यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलने लगे बाहर। अरे भाई इलेक्ट्रॉन निकला तो आगे पॉजिटिव भी तो है, ये ये पॉजिटिव डिस्क है, पॉजिटिव नेगेटिव को क्या करेगा? पुल करेगा। Work done per unit charge क्या होता है बोलो? बोलो भाई, work done per unit charge क्या?
पोटेंशियल।
पोटेंशियल डिफरेंस। तो वर्क डन कितना हो गया? क्यूबी के बराबर। क्यू की जगह यहाँ पे क्या था? इलेक्ट्रॉन। तो वर्क डन आ गया बेटा ईबी के बराबर, राइट। वो सारा वर्क डन काय में कन्वर्ट हो गया? काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो work done per unit charge potential difference, work done EB के बराबर आया और वो सारा काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गया हाफ एम यू स्क्वायर में। यहाँ से हमने यू स्क्वायर निकाल लिया two EB upon M. V हमें पता था, हमने खुद अप्लाई किया है। पोटेंशियल डिफरेंस हमने खुद अप्लाई किया है तो नोन है। तू गप्पे मार रहा है पीछे बैठ के, गुणगुणे सुनाई दे रही तेरे से। नहीं क्यों होना फिर साथ? Work done per unit charge potential difference, work done EB के बराबर और सारा काइनेटिक एनर्जी में खत्म हो गया, का कन्वर्ट हो गया। तो आपके पास आ गया half M U square EB equal half M U square, और वहां से हमने यू स्क्वायर फाइंड आउट कर लिया। वो तो बेचारे बेले रगड़े गए थे, दो, दोनों तो यहाँ बैठे हुए हैं, तू ही तो था, तब से गुण गुण लगाई है और ये था बस, क्या नहीं किया है, तू ही तो था अभी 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 कौन था? क्या इतना आ गया? ये Thomson's experiment था ई बाई एम फाइंड आउट करने के लिए। ध्यान से देखें क्या क्या किया थॉमसन ने, ये कर लिया। और उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन थे बेटा वो यहाँ से आगे चला गया, कितनी वेलोसिटी के साथ? You velocity के साथ। कहाँ गया? एक ऐसे रीजन में आ गए, ये ऐसे है भाई, वैक्यूम ट्यूब है देखो, एक ऐसे रीजन में घुस गया इलेक्ट्रॉन जहां इलेक्ट्रिक फील्ड भी है और जहां मैग्नेटिक फील्ड भी है। क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड भी है और मैग्नेटिक फील्ड भी है जी, जहां इलेक्ट्रिक फील्ड भी है और मैग्नेटिक फील्ड भी है। तो चाहे फुटबॉलर लगाओ तो उसे घंटा डालने, शक किसी और पे जा रहा है, हैं? फुटबॉल खेलने का दिल कर रहा है तो चुपचाप नोट कर, ये क्या बना दी निपल जैसा है? <laughs> हैं? वैक्यूम ट्यूब बल्ब बनाने को रिफ्लेक्टर बनाने हैं? यही ना, यही है, हैं? और करेगा? हैं? ये वाला भी है, ये तो ये और ये दोनों लगे हुए हैं, हैं? बस ओए। तो यहाँ देखो, ये पॉजिटिव प्लेट, सुनना बेटा ध्यान से, ये एक प्लेट और ये दूसरी प्लेट, मतलब नॉन इलेक्ट्रिक फील्ड आप यहाँ अप्लाई करने लगे हो। ये पॉजिटिव प्लेट इलेक्ट्रॉन था ना, और ये नेगेटिव प्लेट, ठीक नहीं, इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे, ठहर जाओ, ठहर जाओ, ऊपर वाली प्लेट पॉजिटिव बेटा और नीचे वाली प्लेट नेगेटिव, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है? नीचे की तरफ। अब मुझे बताओ कि इलेक्ट्रॉन जब अंदर घुसेगा तो उसके ऊपर फोर्स किधर? ये इलेक्ट्रॉन फोर्स किधर भाई? फोर्स आएगी पॉजिटिव की डायरेक्शन में। इस फोर्स को मैं बोल रहा हूं क्या? इलेक्ट्रिक फोर्स कितनी? E into E, Q into E ना, ये फोर्स आ गई। लेकिन इसी रीजन में आपने मैग्नेटिक फील्ड भी अप्लाई की, इसी रीजन में आपने मैग्नेटिक फील्ड भी अप्लाई की। तो मैग्नेटिक फील्ड थी, देखिए क्या कुछ ऐसे ताकि इलेक्ट्रॉन के ऊपर मैग्नेटिक फोर्स नीचे एक्ट करे, ये मैग्नेटिक फील्ड। अगर मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड है और velocity of the positive charge, velocity of electron आगे, तो करंट क्या होगा? पीछे की डायरेक्शन में। अब इलेक्ट्रॉन आगे जा रहा है भाई, तो इलेक्ट्रॉन की वजह से करंट पीछे, ये करंट की फिंगर होती है। तो मैग्नेटिक फील्ड अंदर और करंट पीछे, तो फोर्स नीचे, मैग्नेटिक फोर्स नीचे। यहां ये थी मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड डायरेक्शन में, और मैग्नेटिक फोर्स आपके पास आ गई क्या? ईबीबी। मैग्नेटिक फोर्स कितनी आ गई जी? ईबीबी के बराबर आ गई बेटा। मैग्नेटिक फोर्स और ये इलेक्ट्रिक फोर्स।
हमने कुछ ऐसे किया कि ये जो इलेक्ट्रॉन था ये ना तो ऊपर गया ना नीचे गया, सीधा सेंटर पॉइंट पे किया। कहा बेटा? सीधा सेंटर पॉइंट पे जाके स्ट्राइक किया, मतलब एफ ई और एफ एम बराबर थे। हमने इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड एडजस्ट की क्योंकि हमारे हाथ में कंट्रोल थे, और नॉन इलेक्ट्रिक फील्ड थी, नॉन मैग्नेटिक फील्ड थी, कुछ ऐसे एडजस्ट की कि इलेक्ट्रॉन हमारा सेंटर पॉइंट पे जाके स्ट्राइक कर गया। कैसे पता चला? हमने आगे जिंक सल्फाइड से कोटिंग की हुई थी इसमें, इलेक्ट्रॉन जहां जाके स्ट्राइक करेगा वहां स्पार्क प्रोड्यूस होगा। सेंटर पॉइंट हमें पता था। हमने कुछ ऐसे एडजस्टमेंट की इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड की कि बिल्कुल सेंटर पॉइंट पे स्पार्क प्रोड्यूस हुआ जाएगा। इलेक्ट्रॉन दिखेगा थोड़ा यार कि कहाँ जाके स्ट्राइक किया, बहुत छोटा है। तो हमने जो कोटिंग थी केमिकल की वो की हुई थी ट्यूब के अंदर से, ताकि जहां जाके स्ट्राइक करेगा वहां हमारे पास स्पार्क प्रोड्यूस हो जाए। तो यहां जाके स्ट्राइक किया, क्यों स्ट्राइक किया? क्योंकि एफ ई एफ एम के बराबर था, ई ई ई यू बी के बराबर था, मतलब यू स्क्वायर कितना आ गया? E square upon B square. अबे यू क्या आ गया? E upon B, U square E square upon B square. अरे भाई ये भी यू स्क्वायर है, ये भी यू स्क्वायर है, इक्वेट कर दें, दोनों यू स्क्वायर को इक्वेट करो, two E B upon M equal to E square upon B square. E by M आ गया बेटा, E square divide B square into two B. Electric field तुमने खुद अप्लाई की, नोन थी। मैग्नेटिक फील्ड तुमने खुद अप्लाई की, नोन थी। पोटेंशियल डिफरेंस तुमने अप्लाई किया, ये भी नोन था। सब कुछ नोन है, तो ई बाई एम पता चल गया। So this is how Thomson found E by M ratio of electron, charge to mass ratio of electron. चाहिए कुछ? बंदे ने मुंह पे मास्क बांधा तो बोले पता नहीं चलता लोगों को, जितनी मर्जी गप्पे मारो। हाँ। तो मैंने कोई जोक सुनाया बेटा? नहीं तो जोक किस जोक किसने सुनाया तेरे को? किसने? है चैन ही नहीं अभी बोल रहा हूँ, अभी चुपचाप बैठो। है है ही नहीं कल नाम किसी तरह जोक सुनाने वाला तू ही तो था। ये एक काम का हंस लेगा, पागल है? <laughs> ये क्या पागल सोचा तूने भाई? दोस्त तेरा पागल है भाई? है जोक सुनाने वाला तू ही तो है, है चैन ही नहीं है।
क्या आगे चलें बेटा, आगे चलें बच्चों। Milikan's Oil drop experiment बेटा, देखो शायद इसमें थॉमसन ई वाई है मेथड, देखो भाई। <laughs> तो इसको पूछ रहा था ग्रामर आती है बोले। <laughs> वर तो भाई ये वही एक्सपेरिमेंट है, ऐसी थी ये जो मैंने बनाई थी ना अजीब सी। <laughs> ऐसी ट्यूब है वो। ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे नया इलेक्ट्रोड है और इलेक्ट्रोड को यहाँ से वोल्टेज से कनेक्ट किया गया, वोल्टेज नॉन होगी यहाँ से, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव से कनेक्ट किया, ये वाली, या ये वाले डिस्क, कौन सी वाली भाई, ये वाले डिस्क यहाँ पे, ये पॉजिटिव है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन जनरेट होंगे फील्ड की वजह से और वो इलेक्ट्रॉन आगे जाएंगे, पॉजिटिव एडिट करेगा ना, इलेक्ट्रॉन आगे जाएंगे और आगे यहाँ पर हर कहीं ऊपर नीचे जा सकते हैं, क्योंकि अगर मैग्नेटिक ये ऊपर कौन सी इलेक्ट्रिक फोर्स, इलेक्ट्रिक फोर्स बड़ी होगी तो ऊपर जाएंगे, मैग्नेटिक बड़ी होगी तो नीचे आएंगे। ये मैग्नेटिक फोर्स की बात कर रहे हैं, पर इसने ऐसा लिया बेटा, हमने इन्वर्ट लिया था ना, हमने मैग्नेटिक फील्ड अंदर ली थी, उस समय में आ गया ना, क्या आ गया ई इंटू ई और magnetic force E V B के बराबर, और हमने कुछ ऐसे एडजस्टमेंट किया कि इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड बराबर थी, बिल्कुल सेंटर पे जाके सेंट्रलेशन प्रोड्यूस हुई। अगर कोई फील्ड बड़ी छोटी होगी तो ऊपर नीचे भी जा सकते हैं, जो साम साथ में जो सेंट्रलेशन प्रोड्यूस होनी है वो ऊपर नीचे कहीं भी हो सकती है, लेकिन हमने एडजस्टमेंट ऐसी की फील्ड की कि एग्जैक्टली सेंटर में जाए, ताकि हम बोल सकते हैं कि जी एफ ई जो है मैग्नेटिक फोर्स के बराबर आ चुकी है, और बराबर जब हम प्रोड्यूस बराबर जब करेंगे, है ना बेटा। बस मुझे आपको इक्विपमेंट ही दिखाना था, हो गया। Milikan's Oil drop experiment, ये मिलिकन ने ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट किया था, charge on electron find out करने के लिए इंपॉर्टेंट था कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज कितना हो रहा है। तो देखो भाई ऐसा है, यहाँ हमने several thousand volt of potential difference apply किया हुआ है। ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव प्लेट है, नेगेटिव प्लेट। यहाँ से हमने क्या किया, ऑयल स्प्रे किया बेटा। ये
क्या किया सर?
है जी, नहीं करना चाहिए था, क्या बोलना, नहीं करना
सर क्या स्प्रे किया?
है,
क्या स्प्रे किया बोल रहा हूँ,
क्या किया बेटा?
क्या स्प्रे किया बोल रहा हूँ सर?
ऑयल, ऑयल बेटा, ऑयल, तेल, वो तेल हो।
अ, समझ गया सर, इंग्लिश में भी आता समझ।
जब आप, जब आप ऑयल स्प्रे करोगे, है नहीं, बेचैन नहीं है। अब हंसी रहा था, ऐसे तो हंसेगा नहीं, पागल <laughs> ऐसे हंसता रहता, पागल है <laughs> पागल है भी <laughs> ऐसे कैसे, बिना, बिना जोक के कौन हंसता बता? <laughs> पागल है भाई, हैं? पानी का बेटा वो स्प्रे करते हो आप लोग, जैसे काफी लोग ऊपर के एरिया सेब में, अ, ब-, सेब की बैठ के हैं तो वहाँ स्प्रे करते हैं। तो जब आप पानी का स्प्रे करते हो, नोजल में से पानी बाहर निकलेगा, वो चार्ज हो चुका होता है। कॉपर की जो नोजल है उसमें से पानी जब बाहर निकलता है, छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स सारी चार्ज होती हैं, वो उनके ऊपर कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ वहाँ से जो रॉड है मेटल की उसमें से इलेक्ट्रॉन निकाल के, फ्रिक्शन की वजह से इलेक्ट्रॉन निकाल के वो बाहर निकल चुका होता है। अब ड्रॉप्स अगर चार्ज हैं और ऑयल भी जब आप स्प्रे करोगे तो क्या चार्ज है, अगर नहीं भी चार्ज है तो हम क्या करते हैं कि अंदर, अ, एक्सरेज, एक अरेंजमेंट ऐसा भी रहता है कि एक्सरेज अंदर की तरफ डालते हैं ताकि जो नहीं भी चार्ज है वो चार्ज हो जाए। चलिए चार्ज ड्रॉपलेट, ड्रॉपलेट्स हमारे पास ऑयल की ड्रॉप्स है और वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में फ्लोट कर, करके नीचे की तरफ आने लगी। मास कम है, ड्रॉप है, मास कम है, और एयर की जो बायंसी फोर्स है वो अपवर्ड डायरेक्शन में है, बड़े आराम से आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ आएँगे। आपने यहाँ पे माइक्रोस्कोप से देखना शुरू किया और यहाँ इस रीजन में जब एक ड्रॉप एंटर की, डाउनवर्ड डायरेक्शन में यहाँ ड्रॉप जब एंटर की तो क्या हुआ, ये एम जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में हमने इलेक्ट्रिक फोर्स ऊपर लगा दी, ड्रॉप चार्ज थी ना भाई, ये ड्रॉप चार्ज थी, एम जी नीचे की डायरेक्शन में नेगेटिव चार्ज था, इसके ऊपर क्या था, नेगेटिव चार्ज। ये पॉजिटिव प्लेट और ये नेगेटिव प्लेट, नेगेटिव नेगेटिव को रिपेल करेगा, है ना बेटा। Q into E upward direction में और एम जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ऐसा exactly Q into E upward direction में और एम जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में।
हमने क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ाते जाना है जब तक कि वो एक कांस्टेंट वेलोसिटी से नीचे की तरफ चलना शुरू ना हो जाए। कांस्टेंट वेलोसिटी का मतलब एक्सेलरेशन जीरो, मतलब ऊपर वाली फोर्स इक्वल टू नीचे वाली फोर्स। भाई इक्विलिब्रियम में क्या हो जाएगा, ऊपर वाली फोर्स इक्वल नीचे वाली फोर्स इक्वेट कर दो। Q into E equal mass कितना, four by three pi r cube into rho into g. Sphere का मास, स्फीयर का volume four by three pi r cube. Density oil की आपको पता है, जो ऑयल अपने स्प्रे किया हो तो ऑयल के आपको पता ही है, उसकी डेंसिटी पता है, into density rho into g. यहाँ से क्यू निकला है four by three pi r cube into rho into g upon E के बराबर। और मिलिकन ने क्या प्रूव किया, Millikan prove that charge on each drop was integral multiple of n into E. एक, एक ई था हमारे पास, हमेशा चार्ज n इंटू ई आया, one E, two E, three E, four E, five E, six E, कभी सिक्स पॉइंट फाइव ई नहीं आया। इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ ई आया चार्ज हमेशा। मतलब ये जो क्यू निकला, ये जो यहां से क्यू निकला, ये एक ई उसने लिया, फिर ई के साथ चार मल्टीप्लाई किया तो फोर ई आ गया, किसी के ऊपर सिक्स ई आया, किसी के ऊपर थाउजेंड ई आया, लेकिन कभी पॉइंट्स में नहीं आया, डेसिमल में नहीं आया। मतलब ई जो चार्ज था वो इलेक्ट्रॉन के ऊपर था, और इलेक्ट्रॉन कितने ट्रांसफर हो गए थे ड्रॉप के ऊपर, किस चार हुए तो फोर ही आया, दस हो गए तो दस ही आया। इलेक्ट्रॉन फर्दर सब डिवाइड नहीं हुआ, मतलब ऐसा नहीं होगा आधा इलेक्ट्रॉन का चार्ज चला गया, है ना। तो इलेक्ट्रॉन फंडामेंटल पार्टिकल था, उसके ऊपर जो चार्ज था, तो charge Q is equal to plus minus N E के बराबर आया, हमेशा एन इंटीजर था। यहां से क्या निकल गया, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, ई निकल गया बेटा, यहां से, यहां से ई निकल गया। थॉमसन ने ई बाई एम निकाला होता, वहां से मास निकल गया इलेक्ट्रॉन का।
तो 1913 में मिलिकन ने एक्सपेरिमेंट किया। हमारी पिछली जो सदी है उसकी बात हो रही है। आइंस्टाइन भी पिछली सदी का इंसान था। 1926 में उसको नोबेल प्राइज़ मिला, 26 से 28 में नोबेल प्राइज़ मिला था। 1902 के आसपास बहुत सारी थ्योरी दे के बैठा था जो कि लोगों को 25 साल के बाद समझ में आई। बताओ, आइंस्टाइन ने 1900 के आसपास जो है जो थ्योरीज दी थी उसके 25 साल 26 साल के बाद लोगों को समझ में आया भी मतलब ठीक बोल रहा है, तब जाके उसको नोबेल प्राइज़ मिला। तो कुछ लोग थोड़े इस तरीके से दिमाग से अलग होते हैं, बात जो करते हैं वो लोगों की समझ में देर से आती है। आइंस्टाइन की रिलेटिविस्टिक थ्योरी अभी भी लोगों को समझने में तकलीफ होती है, अभी भी लोगों को समझने में तकलीफ होती है कि टाइम डायमेंशन क्यों बन जाएगा। अभी भी लगता है कि अगर स्पीड ऑफ लाइट से हम लोग चलने लगे या उसके आसपास स्पीड से चलने लगे तो टाइम भी एक डायमेंशन कैसे बन जाएगा। पढ़ने के बावजूद मुश्किल होता है लोगों को समझना कि हो क्या रहा है, क्योंकि हमें आदत है अपनी दुनिया को देखने की जहाँ स्पीड बहुत कम है। हम अपनी स्पीड की बात करते हैं, बस की स्पीड बात करते हैं, एरोप्लेन की स्पीड की बात करते हैं, लेकिन वो जो प्रैक्टिकल स्पीड नहीं है उसके बारे में आइंस्टाइन की थ्योरी जब पढ़ी जाती है बहुत तकलीफ होती है जो पढ़ने वाले हैं उनको कि यार ये हो क्या रहा है। <clears throat> Millikan's oil drop experiment. मतलब बोलना चाह रहा है वैसलीन सारे लगाया करो भाई। <clears throat> तो ये आपके पास देखो थॉमसन एटॉमिक मॉडल की बात करने लगा है। ये ऑयल की ड्रॉप डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ रही हैं। बीच में इनको चार्ज करने के लिए देखो एक नया हमने बीच में एक्सरेज टाइप डिवाइस रखा है ताकि चार्ज होती जाए, और बहुत सारे पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करके रखा है। स्प्रे जैसे ही करोगे एटोमाइजर से वैसे ही बहुत सारी ड्रॉपलेट्स गई और नीचे दो प्लेट के बीच में, एक प्लेट ऊपर एक प्लेट नीचे।
ग्रेविटेशन फोर्स की वजह से नीचे आएगी, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से और विस्कस फोर्स जो अपर डायरेक्शन में एक्ट करेगी। हमने यहाँ पे जो मेरा एक्सपेरिमेंट था उसमें विस्कस फोर्स मैंने इग्नोर कर दी है। माइक्रोस्कोप से आप ऑब्जर्व करोगे और जब कांस्टेंट वेलोसिटी चलती हुई ड्रॉप दिखेंगी तो मतलब net force zero, net force zero, तो दोनों फोर्स, मैंने दो ही फोर्स को इक्वेट किया बेटा, मतलब विस्कस फोर्स भी होती है सिक्स बाई एट आर भी, वो भी होती है और वो हमेशा मोशन को अपोज करेगी। वो हमने फिलहाल शो नहीं की, हमने ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं किया उसको। लेकिन अगर आप कोई क्वेश्चन में बोलता है कि यार विस्कस फोर्स भी है बॉस, तो आप जानते हो वो six by eight R B के बराबर होती है। ड्रॉप्स आई, चार्ज एक्वायर किया और हमेशा हमें क्या मिला, Q equal to plus minus N into E के बराबर मिला। चलो आगे। तू तो बोलता है, मैं तो बिल्कुल बोलता नहीं हूँ। अच्छा तू चुप ही था। <laughs> अच्छा <laughs> बोला कुछ नहीं, पर बात मेरी हो रही है, बोला कुछ नहीं है ये है वो एक ऐसे खाली खाली जैसी आवाज आ रही है, कुछ भी नहीं अंदर खाली है ड्रम। तू क्या, तू ज्यादा खुश हो रहा है? तू ही तो था गप्पे मारने वाला है, तू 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 ही तो था। चलो आगे, वो आगे चलो भाई। अब इलेक्ट्रॉन एमिशन मैंने आपको बताया कि Thermionic emission भी होती है टेम्परेचर की वजह से, Field emission भी होती है फील्ड की वजह से, Photoelactric emission भी होती है लाइट की वजह से, और Secondary emission भी एक होती है। तो इलेक्ट्रॉन के एमिशन के ये चार प्रोसेस हमारे पास आएंगे। अच्छा अगले पेज पे आएंगे, फिलहाल सुन लो। इलेक्ट्रॉन एमिशन, बस बात नहीं है, बात नहीं, बात। इलेक्ट्रॉन एमिशन चार तरीके से की जा सकती है, वो बाद में आते हैं। पहले मेटल के सरफेस से इलेक्ट्रॉन निकालना, ये आसान काम बिल्कुल नहीं है जी। बेशक मेटल के पास फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, हम जानते हैं, है ना। फ्री इलेक्ट्रॉन किसको बोलते हैं? वो एटम जो बेचारे अपने एटम को छोड़ के, एटम को छोड़ के बाहर आवारा गर्दी करते हैं, वो फ्री इलेक्ट्रॉन है। और एटम को पॉजिटिव छोड़ चुके हैं वो, अगर एटम को छोड़ के कोई इलेक्ट्रॉन बाहर आवारागर्दी करता फिर रहा है तो अपने एटम को वो पॉजिटिव आयन बना के छोड़ गया। तो मेटल के पास कंडक्टर, इसी को तो इसलिए तो बोलते हैं मेटल को कि उसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन की भरमार है। एटम को छोड़ने वाले लोग, एटम को आउटरमोस्ट शेल को छोड़ने वाले इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा है और वो पूरे स्ट्रक्चर में घूमते फिर रहे हैं। यही तो है मेटल की कैरेक्टरिस्टिक। एक इलेक्ट्रॉन को वहां से निकालने के लिए इसको जो एनर्जी चाहिए उसको बोलते हैं वर्क फंक्शन। क्या बोलते हैं? Work function is energy required to take out electron from metal surface. ठीक है, एटम से इलेक्ट्रॉन निकालनी है अगर तो उसको बोलते हैं आयोनाइजेशन पोटेंशियल। एटम के आउटरमोस्ट शेल से इलेक्ट्रॉन सपोज निकालना है तो उसको क्या बोलते हैं? Ionization potential. लेकिन मेटल के सरफेस से अगर आपको इलेक्ट्रॉन निकालना है तो उसको क्या बोलते हैं? Work function. दोनों में डिफरेंस क्लियर हो गया? क्योंकि मेटल के सरफेस में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हैं जो अपने एटम को छोड़ के ऑलरेडी आ चुके हैं, उनको निकालना है आपको तो वर्क फंक्शन। अगर एटम में से इलेक्ट्रॉन निकालना है तो उसको आयोनाइजेशन पोटेंशियल। ये बेटा we know from an atom the minimum energy required to remove an electron is called ionization potential. Similarly, the minimum energy required to remo- remove an electron from metal surface is known as work function for that metal surface. सारा एक एक चीज ये एनसीईआरटी से है, मतलब ये जो ये वाला जो सेक्शन है इसमें क्वेश्चन आते भी एनसीईआरटी से ही है, तो मैंने सारा एनसीईआरटी का कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं छोड़ा इसमें। अब आ गया जी क्या, minimum amount of energy required to remove electron from metal surface is known as work function. Caesium का सबसे कम 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो सीजियम अगर आपके पास है उसमें आसानी से इलेक्ट्रॉन निकाले जा सकते हैं। वो अगर लाइट फॉल करवाओगे तब भी एनर्जी इतनी अवेलेबल होती है, उसमें से भी निकाले जा सकते हैं। और अगर कोई और तरीका फॉलो करोगे तो उसमें से भी अगर इतनी एनर्जी दोगे तो इलेक्ट्रॉन निकाले जा सकते हैं। गप्पे मत मारो, मरोगे तुम दोनों। C S two point one four electron volt, potassium two point three, बढ़ता ही जा रहा है अब, सीजियम का मिनिमम है। और मैक्सिमम किसका आ गया बेटा? प्लेटिनम का 5.65 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो प्लेटिनम से इलेक्ट्रॉन निकालना काफी मुश्किल, वर्क फंक्शन सबसे ज्यादा उसी के लिए सीजियम से सबसे आसान है भाई। <clears throat> सोडियम से भी निकाल सकते हो, काफी कम है। और टू की रेंज में कौन आ गए? सीजियम, पोटाशियम, सोडियम ही आ गए। कैल्शियम का फिर तीन की रेंज, तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की रेंज में चला गया।
तो वर्क फंक्शन हो गया भाई minimum energy required to just take out electron from the metal surface. तो क्या मैं आगे चलूं बेटा? <clears throat> फिर हंस रहा है तो उसको मरवाएगा बेचारे को, साथ वाले को। <laughs> खुद तो, खुद तो स्माइल स्माइल करके साइड पे हो जाएगा। <laughs> ग्रह दशा इसकी माड़ी यानी। चलें आगे, चलें आगे बेटा। इलेक्ट्रॉन एमिशन प्रोसेस चार टाइप का। Thermionic emission, और Thermionic emission क्या हो गया? Emission of electron from metal surface by using heat. हम हीट करेंगे कैथोड को या मेटल सरफेस को, और इलेक्ट्रॉन के पास उतनी एनर्जी दे देंगे जिसका वर्क फंक्शन के बराबर उसको चाहिए, इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होने शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ लिख लोगे emission of electron, the phenomena of emission of electron, the phenomena of emission of electron from metal surface when energy is provided to free electrons in the form of heat. When energy is provided to free electrons in the form of heat is known as thermionic emission. दूसरा बेटा photoelectric emission, the phenomena of emission of electron from metal surface when energy is provided in the form of light. Light भी तो एनर्जी है भाई, हीट भी एनर्जी है। चाहिए कुछ बेटा? नहीं चाहिए कुछ नहीं। पहले पे, पहले तो, पहले तो, तो क्या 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 पहले कबूतर की तरह आंखें लगाओ तो बंद करना है, है? शर्म नहीं आती? क्लास में बैठा और आंखें लगाओ बंद करना है, है? है? है नहीं?
Photoelactric emission बेटा क्या? The phenomena of ejection of electron, emission of electron from metal surface when energy is provided to electrons in the form of light energy. तो इलेक्ट्रॉन को फाइनली एनर्जी देनी है कितनी? वर्क फंक्शन के बराबर भाई, इतनी एनर्जी देनी है वर्क फंक्शन के बराबर, इसको इतनी देनी है, इसको इतनी देनी है, इसको इतनी देनी है। और वो देने के तरीके क्या है? हीट की फॉर्म में दे दो, लाइट की फॉर्म में दे दो, हीट की फॉर्म में, लाइट की फॉर्म में, या फिर Secondary emission क्या है? अब पहले एक Field emission, Field emission में क्या होगा? Field emission में the phenomena of emission of electrons, the phenomena of emission of electrons from metal surface. The third अभी बनाता हूं, पहले चौथा एक field emission, the phenomena of emission of electron from metal surface when energy is provided to free electrons, when energy is provided to free, free electrons from large amount of electric field applied, from large amount of electric, obvious सी बात है ये छोटा मोटा वर्क फंक्शन नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करनी है तो बहुत बड़ी इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए, पोटेंशियल डिफरेंस बहुत ज़्यादा चाहिए, large amount of electric field applied for the same. ये Secondary emission क्या होता है जी? Secondary emission में बहुत हाई एनर्जी के अल्फा पार्टिकल या gamma rays, sorry gamma rays, alpha particle ये बम्बार्ड किए जाते हैं एटम की तरफ को, वो एनर्जी देंगे एटम को और उसके बाद वो एनर्जी किसी और को देंगे और कोई और एमिट हो जाएगा जाके, जैसे एक्स रेज का प्रोसेस है। थोड़ी देर में आता हूँ, चलो इसके बारे में पहले बारी बारी से कर लें। पहले Thermionic emission भाई, द करंट डेंसिटी ऑफ Thermionic emission लिखवा दिया मैंने आपको, क्या होगा? टेम्परेचर की फॉर्म में आप वर्क फंक्शन के बराबर एनर्जी दोगे, इधर देखा अच्छा तक नहीं है, तो आप टेम्परेचर की फॉर्म में हीट करके आप वर्क फंक्शन के बराबर एनर्जी प्रोवाइड करोगे फ्री इलेक्ट्रॉन को, और फिर उससे जो इलेक्ट्रॉन एमिट होंगे उसको बोलोगे thermionic emission. The current density of thermionic current depend mainly on the surface temperature and work function of the metal surface, given by the Richardson-Dushman equation given as J.
जे क्या है? करंट डेंसिटी बेटा, current passing per unit area, A T square into E raise power minus phi upon K T. A T square divide by E raise power phi upon K T. Phi क्या है? वर्क फंक्शन। ए क्या है? कांस्टेंट। टी क्या है? एब्सोल्यूट टेम्परेचर। के क्या है? बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। इस इक्वेशन से करंट डेंसिटी फाइंड आउट की जा सकती है, जो कि इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होने वाले हैं उनकी करंट डेंसिटी। मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होंगे ना, अबे करंट भी तो कॉन्स्टिट्यूट करेंगे, तो current passing per unit area उस जे का फॉर्मूला दे रहा है, J equal to A T square divide by E raise power phi upon K T. J आ गया करंट डेंसिटी, के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट जिसकी वैल्यू होती है 1.38 इंटू टेन रेज पावर, बोलो भाई, minus twenty three, T absolute temperature, degree Celsius में दिया होगा तो एब्सोल्यूट में कन्वर्ट कर लेना, डिग्री सेल्सियस में नहीं है एब्सोल्यूट टेम्परेचर बोला तो केल्विन में, ऐसा ही यूनिट टेम्परेचर का केल्विन होता है ना, ऐसा ही यूनिट डालना है। फाइव आ गया वर्क फंक्शन हमारे पास, Thermionic emission. So Richardson equation से हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि करंट कितना आया Thermionic emission की वजह से। फाइनली इस चैप्टर में हमारा पर्पज है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ना, जो कि शायद आपने कभी केमिस्ट्री में भी शायद थोड़ा बहुत किया होगा, है ना? किया ना? प्लस वन में क्या भी किया? प्लस वन में किया है ना? तो अभी हमारे पास थोड़ा सा एक्सटेंडेड फॉर्म में होगा, बस ये है कि ग्राफ वगैरह शायद वहाँ किए हो ना किए हो, या बेटर अंडरस्टैंडिंग उसकी देखने को आपको थोड़ी सी मिलेगी। चलो आगे, चलो बेटा आगे चले आगे जी। ये बंदा क्या लिखता रहता है देखो इसको।
बंद करो ये। पर्स तो नहीं रहा किसका हो वो ऐसे नहीं दिखाना होता है, दौड़े जाना होता है। ये तो ये तो बड़ा गंदा छोकरो है, ये लड़कियों के पर्स भी मार लेके जाता है। है तो नहीं बेटा किसी का, देख लो। इसको नीचे रखो, बोर्ड पे नोटिस लगा देना कि पर्स किसी का है तो बताओ भाई इसमें क्या क्या है, पूछो। ये तो बड़े सचारू लोग हैं सारे के सारे, पर्स ही तो ढूंढते रहते हैं सारा दिन। <laughs> चलो बेटा आगे, चीटिंग करनी बेटा। Secondary emission आ गया बेटा। Process in which work function is supplied, work function के बराबर एनर्जी सप्लाई तो करनी पड़ेगी ना। Work function is supplied to the free electron of a metal surface by collision with the fast moving secondary particle like neutrons, beta particles, etc. तो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन बम्बार्ड किया जाएगा या बीटा पार्टिकल बम्बार्ड किया जाएगा ताकि वो एनर्जी प्रोवाइड करे किसी को और उसके बाद इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो जाए। तो एक तरीका आ गया हीट देने का, वर्क फंक्शन के बराबर हीट एनर्जी दे देंगे जी। दूसरा तरीका आ गया लाइट की फॉर्म में एनर्जी देने का, हम लाइट की फॉर्म में उतनी एनर्जी देंगे जितने वर्क फंक्शन के लिए चाहिए। तीसरा तरीका आ गया जी हमारे पास Field emission का, हम इलेक्ट्रिक फील्ड सप्लाई करके एनर्जी देंगे ताकि इलेक्ट्रॉन मेटल सरफेस से इजेक्ट हो जाए। <clears throat> और अगला आ गया Secondary emission, मतलब हम पार्टिकल ही बम्बार्ड कर रहे हैं जी, बीटा पार्टिकल या फिर न्यूट्रॉन बम्बार्ड कर रहे हैं, और उसके बाद निकलेंगे कौन, इलेक्ट्रॉन। मतलब वो जाएगा अपनी एनर्जी फ्री इलेक्ट्रॉन को देगा, फ्री इलेक्ट्रॉन वहां से बाहर निकल आएगा। <clears throat> चलो बेटा आगे। तो अब चारों प्रोसेस क्लियर हो गए, कैसे कैसे एनर्जी इलेक्ट्रॉन को दी जा सकती है। फाइनली अपना मकसद है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में ज्यादा जानने का। Photoelactric emission पहले बता दिया मैंने, फिर भी in this process work function is provided in the form of light photons. <clears throat> तो नेक्स्ट लेक्चर में हम आप करेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में। नेक्स्ट लेक्चर के बारे में क्या करेंगे भाई? फोटो इलेक्ट्रिक। अच्छा सुनो, Field emission जो मैंने आपको लिखवा दिया, देखो बहुत हाई वोल्टेज चाहिए होती है, electric field ten raise power eight volt per metre की। ओ चिंपू, इलेक्ट्रिक फील्ड छोटी मोटी इलेक्ट्रिक फील्ड से बात नहीं बनती है। Approximately ten raise power eight volt per metre की इलेक्ट्रिक फील्ड आपको सप्लाई करनी पड़ेगी to pull out electron from the metal surface. चलिए नेक्स्ट लेक्चर में चलेंगे, करेंगे हम लोग फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में।